हेलो दोस्तों, अगर आपने अभी तक computer4quant चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के अंदर हम लगभग 5000 क्वेश्चंस सॉल्व करने वाले हैं जो computer instructor वैकेंसी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। Load of one system is share to other system, एक सिस्टम का लोड दूसरे से शेयर करना। तो देखिए, जैसे ये आपका एक कंप्यूटर है और इसके अंदर एक ओएस इंस्टॉल है। मान लीजिए इसके अंदर रिसोर्सेज अवेलेबल है चार और प्रोसेस जो अपना काम कराना चाहते हैं वो कितने आ गए, सात। तो देखिए चार प्रोसेस तो इसको एलोकेट हो जाएंगे रिसोर्सेज को, और अब प्रोसेस कितने बच गए, तीन। तो यहाँ अगर देखेंगे कि तीन प्रोसेस को क्या करना पड़ रहा है, वेट करना पड़ रहा है। ओके, और जब तक ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं होंगे तब तक ये प्रोसेस एग्जीक्यूट नहीं हो सकते। तो यहाँ पे एक तो स्टारवेशन की प्रॉब्लम अराइज हो सकती है, दूसरा है कि जब तक, क्योंकि सबसे इनिशियल स्टेज के ऊपर इसके पास रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ क्या हो गया, लोड, लोड इस सिस्टम का बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो इस लोड को बैलेंस करने के लिए क्या करते हैं हम, यहाँ पे इसी कंप्यूटर के साथ क्या करते हैं, अलग-अलग टर्मिनल्स बना लेते हैं। क्या करते हैं, अलग-अलग टर्मिनल्स बना लेते हैं और इन सब के अंदर क्या करते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम को शेयर कर देते हैं। जहाँ पहले एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम वर्क कर रहा था, अब क्या कर रहा है, ओएस किस मोड में कर रहा है, शेयरिंग मोड के अंदर। किसके अंदर कर रहा है, शेयरिंग मोड के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम काम कर रहा है। अब मान लीजिए अगर यहाँ पे आपके पास इस, अब ये केस इसके अंदर ले लेता हूँ मैं, यहाँ चार रिसोर्स है और इसके पास सात है, तो चार रिसोर्स ऑक्यूपाई हो गए और तीन प्रोसेस को काम करने के लिए चाहिए कोई भी ओएस, तो ये तीन का हो जाएंगे। हो सकता है एक इसके पास हो जाए और बाकी दो इसके पास हो जाए। तो जो इसके प्रोसेस है, जो इसके टास्क है, अदर जो टर्मिनल्स है, अदर जो टर्मिनल्स है उनके साथ क्या हो जाएंगे, ये शेयर हो जाएंगे। तो इसको हम क्या बोलते हैं, लोड शेयर करना। इसका लोड कहाँ शेयर कर दिया, दूसरे वाले कंप्यूटर्स के ऊपर। इसका वाला लोड कहाँ शेयर कर लिया, दूसरे वाले कंप्यूटर्स के ऊपर शेयर कर दिया। ओके, तो ये वाला कंसेप्ट कहाँ यूज किया जाता है, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर। किसके अंदर, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर। नाम से ही पता चल रहा है इस ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या कर रखा है हमने, डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। Okay, thank you.